नमस्कार प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने कुछ ही समय पहले राजस्थान अध्यापक भर्ती परीक्षा लेवल वन का रिजल्ट यानी फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया है और काफ़ी अभ्यर्थी ये जानने को बेताब हैं, पूछ रहे हैं कि सर इतनी कट ऑफ कैसे रही, कट ऑफ बहुत ज़्यादा गई है और उम्मीद से बहुत ज़्यादा गई है। प्यारे साथियों, रीट लेवल प्रथम का जो परिणाम आज जारी किया गया है उसकी हम यहाँ पर आज चर्चा करने वाले हैं। तो प्यारे साथियों, आइए हम सबसे पहले देखते हैं क्या कट ऑफ रही है नॉन टीएसपी की। मैं आपके लिए इसको जूम कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ी आसानी रहे। ये हम बात कर रहे हैं नॉन टीएसपी की। ये जो कट ऑफ आप देख पा रहे हैं ये नॉन टीएसपी है। नॉन टीएसपी की जो कट ऑफ है जनरल कैटेगरी का अगर हम बात करें तो वो रही है 195। प्यारे साथियों 195 समथिंग रही है, बहुत ज़्यादा रही है ये कट ऑफ। लेकिन फिर भी अगर अनुमानित तौर पर कहें दूसरी कैटेगरी से तुलना करें तो आठ पॉइंट समथिंग कुछ परसेंट इसमें अंक बढ़े हैं। अगर हम बात करें जनरल ईडब्ल्यूएस की तो वो काफ़ी उछाल उसने ली है, लगभग आप देख लीजिए इसमें जनरल में 185, 180, 181 यानी करीब करीब ये 10 अंकों का उछाल है, 10 नहीं 15 अंकों का उछाल है इसके अंदर। एससी की बात करें तो जनरल की कट ऑफ ये रही है 173, एसटी की बात करें 156 पॉइंट समथिंग, ओबीसी की बात करें सबसे ज़्यादा कैंडिडेट इसके अंदर अपीयर होते हैं, 187 कट ऑफ रही है। एमबीसी की बात करें 185.61 समथिंग, सैरिया की बात करें जनरल और फीमेल में सेलेक्ट हुए, बाकी में कैंडिडेट इनको अवेलेबल नहीं हुए। और हॉरिजॉन्टल कट ऑफ की बात करें तो ये रही। तो प्यारे साथियों, उम्मीद से बहुत ज़्यादा उछाल यहाँ पर देखने को मिला है। 195, 195 कट ऑफ किसको कहते हैं, 10 अंकों का उछाल हुआ है यहाँ पर, 10-15 के करीब। तो आगे जो अभ्यर्थी एल टू के जो हैं उनको ये चिंता सता रही है कि सर कट ऑफ कितनी बढ़ सकती है और आगे। तो उससे पहले हम एक बार नज़र डाल लेते हैं अनुसूचित क्षेत्र यानी कि टीएसपी एरिया के लिए। जो टीएसपी के जो कैंडिडेट्स हैं फ्रेंड्स, ये जो कट ऑफ हम देख रहे हैं ये है टीएसपी की। टीएसपी की कट ऑफ की बात करें, ये जनरल कैटेगरी के अंदर हम बात करें तो 172 कट ऑफ रही है। एससी की बात करें तो जनरल में 153, एसटी की बात करें तो वो है वन फोर्टी सेवन और बाकी ये हॉरिजॉन्टल आप जानते हैं। तो मोटा मोटी तौर पर अगर बात करें तो ये रही है कट ऑफ फाइनली। और ये नॉन टीएसपी की बात करें, सबसे बड़ा मुद्दा जो इसके अंदर आगे आता है उस पर हम यहाँ पर बात करेंगे कि सबसे बड़ा जो प्रश्न है वो यह है कि जो कट ऑफ है, कट ऑफ में बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिल रहा है। कट ऑफ उम्मीद से ज़्यादा फ्रेंड्स, उम्मीद से बहुत ज़्यादा जा रही है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं और हमें किस तरह से तैयार रहने की आवश्यकता है, तो यह मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब हमें क्या करना है। सबसे पहला काम तो आपको ये करना है, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला काम जो आप करने वाले हैं वो ये करेंगे कि आपको सबसे पहले धैर्य बनाए रखना है। सबसे पहला काम है धैर्य, बिल्कुल धैर्य बनाए रखना है। उछाल कितना भी आए, आप यहाँ पर एक अनुमान हम मान सकते हैं कि 10 से ज़्यादा 15 अंकों तक का उछाल देखने को मिल रहा है, लेकिन ये जो उछाल है वो हमने एल वन में देखा है, लेकिन एल टू में ये संभावना बिल्कुल कम है फ्रेंड्स, इसलिए चिंता ना करें और अपने ऊपर विश्वास बनाए रखिए, सब अच्छा होगा। और अंतिम तौर पर अगर मैं तीसरे बिंदु की बात करूं तो वो है वेट। वेट करें और इसके साथ ही पॉजिटिव बने रहें, है ना, अपने लिए सकारात्मक सोचें, क्योंकि ऐसे काफ़ी उदाहरण हम देख चुके हैं कि जिन लोगों का लेवल थ्री में नहीं, level-2 में नहीं हुआ, लेवल वन में नहीं हुआ या ग्रेड थर्ड में नहीं हुआ, ऐसे काफ़ी टीचर्स हमने देखे हैं कि थर्ड ग्रेड टीचर में सिलेक्शन नहीं हुआ लेकिन वो फर्स्ट ग्रेड में हो जाते हैं। तो जिन अभ्यर्थियों का आज रिजल्ट आया है और जो सफल नहीं हुए उनके लिए यही कहना चाहूँगा कि असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम, कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो प्यारे साथियों, आज का ये वीडियो आप सबके लिए इसी आधार पर बनाया गया है कि कट ऑफ उम्मीद से ज़्यादा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें धैर्य नहीं खोना है। निश्चित तौर पर रिजल्ट आएगा और बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलने वाला है। तो प्यारे साथियों, आप सबने मुझे धैर्य से सुना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आने वाले जो रिजल्ट्स हैं एल टू के अलग-अलग विषयों के, हिंदी हो चाहे वो इंग्लिश हो चाहे विज्ञान हो गणित हो, इस प्रकार के जो विषय संस्कृत है उनके रिजल्ट और उनकी कट ऑफ में कितना उछाल रह सकता है, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ आप अपने कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न लिख सकते हैं, ताकि आने वाले वीडियोस के अंदर मैं आपकी इन प्रश्नों का समाधान लेकर उपस्थित हो सकता हूँ। बाकी फ्रेंड्स, आप अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। धन्यवाद।